हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science और मैं लास्ट टू डिकेड से as a consulting physician South Delhi Chhatarpur में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो आ, जो मेरा अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल और एल्कलाइन फूड लेना चाहिए और एल्कलाइन और नेचुरल फूड में जो कि आपके लिए एक superfood है, एक बहुत ही रीज़नेबल, पॉकेट फ्रेंडली और इजीली अवेलेबल एक फूड है जो superfood आप उसे कह सकते हैं, जो आपके लिए, दिमाग के लिए, पेट के लिए और स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है और उसके अपने एक बहुत अच्छे पॉजिटिव health benefits हैं। तो आज हम बात करेंगे coconut नारियल की खूबियों के बारे में। coconut यानी नारियल को superfood हम क्यों कहते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि नारियल का एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा है, नारियल की अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी है और नारियल एक एल्कलाइन नॉर्मल पीएच वाला एक फ्रूट्स कहो आप उसे। पीएच लेवल को, बॉडी का जो पीएच लेवल है उसको रेगुलेट करने में, उसको मेंटेन रखने में coconut बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और जब हम बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होते हैं, एंजाइटी में होते हैं, या हमें डिहाइड्रेशन होता है, या हमें फंक्शनल वीकनेस होती है, या हमें अल्सर होता है, या इंडाइजेशन होता है, या बहुत ज़्यादा हमें एसिड बनता है, तो उस दौरान जो क्लिनिकली एक बात बदल जाती है आपके शरीर के अंदर, आपके पेट के अंदर, कि आपका पीएच बदल जाता है और आपका पीएच एसिडिक हो जाता है, जिस कारण आपको अल्सरेशन होता है, गर्मी लगती है, पेट में जलन होती है और आप ड्राइनेस महसूस करते हैं और वीकनेस महसूस करते हैं। तो इन सबको यदि आपको ठीक करना है तो आप नारियल कंज्यूम करिए। आप कच्चा नारियल खा सकते हैं। नारियल की जो मलाई है वो बहुत अच्छा एल्कलाइन फूड है और कच्चा नारियल और नारियल की जो मलाई है वो आपके अल्सर को हील करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। बहुत अच्छा ये फ्रूट्स है, मतलब नारियल। तो आप coconut जो आपका ऑयल भी आप ले सकते हैं, एक चम्मच यदि आपको अल्सर है तो। अल्सरेशन को हील करने में नारियल डायरेक्टली मदद करता है और इसके अंदर अल्सर को हील करने की बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अब हम दूसरे नंबर पे आते हैं। बहुत अच्छे मिनरल्स हैं, नेचुरल मिनरल्स आपसे आपको मिलता है। सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम भरपूर है इसके अंदर। तो आप मिनरल्स की डेफिशिएंसी है, यदि आपका लो बीपी रहता है, आपको थकान होती है, तो आप नारियल पानी पिएं, नारियल की चटनी खाएं, आ, कच्चा नारियल खाएं, नारियल की मलाई लें, ये आपको मदद करेगा।
दूसरा है, ये आपके ओवरऑल health को रिस्टोर करने में नेचुरली मदद करता है और आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको प्रमोट करता है। डाइजेस्टिव सिस्टम के को प्रमोट करने के कारण, डाइजेस्टिव health में मदद करने के कारण ये आपके एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है, जिससे कि आपको डेफिशिएंसी होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। दूसरा है कि जो डिप्रेशन, एंजाइटी है, जिनको स्लीपिंग डिस्टर्बेंस होता है, उन लोगों को डेली एक नारियल पानी पीना चाहिए। ये बहुत अच्छा सूदिंग एंटी ट्रंकुलाइज़र इफेक्ट देता है, यानी कि ये आपको कूल डाउन करता है, ये चिल करता है और ये आपके नर्वस सिस्टम को काफ़ी हद तक नॉर्मलाइज कर देता है, जिससे कि आप बहुत अच्छी बेटर स्लीप इंड्यूस करते हैं। आ, बहुत अच्छा फैट है, गुड क्वालिटी फैट इससे आपको मिलता है। आ, एक गुड कोलेस्ट्रॉल को ये बढ़ाता है। और दूसरा इसमें जो विटामिन ई है, विटामिन ई का जो सोर्स है ये बहुत अच्छा सोर्स है, जिससे कि आपकी स्किन का health और आपके बालों का जो health है वो काफ़ी अच्छा रहता है। आपकी यदि स्किन ड्राई रहती है, आपको यदि एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं स्किन के अंदर, एलर्जी रहती है, तो आप coconut ऑयल की मसाज कर सकते हैं, दैट इज़ डायरेक्टली हेल्पफुल। उसके बाद आता है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट इसका फंक्शन है, ये बॉडी के जो बात इफ़ेक्ट है और जो पित्त का असर होता है, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा बात होता है या बहुत ज़्यादा पित्त होता है, उसको नॉर्मल करने में ये काफ़ी हद तक मदद करता है। दूसरा बहुत अच्छा fibre है, इससे आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होता, इससे आपको गैस नहीं बनती, इससे आपको परफोरेशन नहीं होता, इससे अफारा नहीं आता। ये नेचुरल fibre है, नेचुरल मिनरल्स है, नेचुरल विटामिन्स है और ये नेचुरल हाइड्रेटेड लिक्विड है, यानी कि आपकी बॉडी को ये हाइड्रेट करता है। आ, आपको एक 200 एम एल coconut water में लगभग थाउजेंड एम एल वाटर के बराबर मिनरल्स और विटामिन्स आपको मिल जाते हैं। तो यदि आप बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं लेना चाहते हैं तो एक दिन के अंदर आप दो नारियल लें तो वो आपकी टोटल जो लिक्विड इनटेक है उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर देगा। तो इसलिए सभी को नारियल खाना चाहिए। एक नारियल सब ले सकते हैं, या फिर आपको जब भी नारियल अवेलेबल हो तब नारियल खाएं। और आप कच्चा नारियल वन बाई फोर्थ डेली खा सकते हैं, नारियल मलाई खा सकते हैं। और जो नारियल की चटनी है, coconut, वो बहुत सूदिंग है, नेचुरल है, काफ़ी हेल्पफुल है और काफ़ी हीलिंग में मदद करती है। तो coconut आप किसी भी फॉर्म में किसी भी समय में ज़रूर खाएं, ये आपके health के लिए बहुत अच्छा है। Thank you very much and take care yourself.